Hello and welcome to TV KA PATAKA. Well दोस्तों, आपको बता दें सोनी टीवी का सुपरहिट Ekta Kapoor का सीरियल bade achhe lagte hain पार्ट टू में एक तरफ जहां Disha paramar का replacement नीति टेलर के साथ हो चुका है, जो निभाने वाली है नीति टेलर यानी कि Disha paramar की छोटी बेटी का किरदार। तो वहीं दोस्तों, लंबे समय से Nakul mehta के replacement को भी ढूंढा जा रहा था। Nakul mehta का replacement यानी कि शो का नया हीरो जो कि नीति टेलर के लवर का किरदार निभाएगा। और आखिरकार बता दें दोस्तों आपको कि bade achhe lagte hain 2 पूरे तरीके से अपनी जनरेशन लीप के लिए अब तैयार हो चुका है, क्योंकि मेकर्स को अब Nakul mehta का replacement भी बहुत बेहतरीन तरीके से मिल चुका है। और खबर सामने है कि बहुत जल्द शो के जनरेशन लीप वाले नए पोस्टर तैयार होंगे और साथ ही साथ नए एक्टर्स और एक्ट्रेसेस के प्रोमो को भी रिलीज किया जाएगा, जहां आपको राम और साथ ही साथ Disha paramar की बेटी का किरदार निभाती हुई एक्ट्रेस नीति टेलर नजर आने वाली है। तो वहीं काफ़ी ज़्यादा सोच समझकर Ekta Kapoor ने एक और बहुत बड़ा नाम आगे रखा है, वो नाम जो अब यहाँ पे नीति टेलर के लवर का किरदार यानी कि उसके प्रेमी का किरदार निभाएगा, जिसको पाने के लिए काफ़ी ज़्यादा मुश्किलों से जूझती हुई नजर आएंगी नीति टेलर। एंड Ekta Kapoor की चॉइस है नन अदर देन रणदीप राय। जी हाँ दोस्तों, रणदीप राय इंडस्ट्री के काफ़ी बड़े यंग और जाने माने एक्टर हैं। इन्हें अपने कई सारे किरदारों के लिए इंडस्ट्री में जाना जाता है। वैसे तो रणदीप राय ने बिग एफ, प्यार तूने क्या किया सीजन थ्री और साथ ही साथ ये है आशिकी जैसे कई सारे फिक्शन स्टोरीज वाले सीरियल्स में as an individual character role play किया हुआ है। लेकिन दोस्तों आपको बता दें कि रणदीप राय को अपनी पहचान मिली थी सबसे पहले जब सोनी टीवी पे उनका सीरियल आया था। ये उन दिनों की बात है जिसमें उन्होंने संदीप महेश्वरी का किरदार निभाया था। ये सीरियल यंगस्टर्स के बीच में बहुत ज़्यादा फेमस हुआ था और रणदीप राय को इंडस्ट्री में एज अ मेन कैरेक्टर और लीड हीरो के तौर पर इसी सीरियल से पहचान मिली थी। इससे बहुत पहले वो स्टार प्लस के सीरियल दिया और बाती हम में नजर आ चुके हैं, जिसमें उन्होंने आर्यन का किरदार निभाया था। तो वहीं उनका रीसेंट सीरियल था बालिका वधू पार्ट टू, जिसमें वो शिवांगी जोशी के अगेंस्ट नजर आए थे। ऐसे में रणदीप जोशी की जोड़ी अब यहाँ पे नीति टेलर के साथ bade achhe lagte hain 2 में कैसी जमेगी, ये तो अब वक्त ही बताएगा। आप लोग रणदीप राय को bade achhe lagte hain पार्ट टू में देखने के लिए कितने एक्साइटेड हैं, हमें अपने व्यूज़ कमेंट करके ज़रूर बताएं। वीडियो को लाइक और शेयर करना आप ना भूलें।